थीक है एक है क्वेश्चन नम्बर थ्री पेज नमबर है तू थर्टी टो ठीक है दान देना क्या लिखा है शुभांगी मनीश्चा एंड शीतल आर्द पार्टनर्स बेशेर प्रॉपिर्स लॉसस इन देश्व रेट वनीश्टोन इक्वल पार्टनर्स है नहीं लिखते तो भी चल जाता ठीक है यह बालेंशिट एज उन 31st मार्श 2018 वाज एस फॉलो द्याग्यों बैलेंशिट एज उन 31st मार्श 2018 देखो क्या है आगे कैपिटल सब शुभांगी एंड राइट शुभांगी एंड मनीशा क्रेडिट वालेंस इस है रिजॉफ फंड कैपिटल में डिश्टिबूट होगा क्रेडिटर्स बिल्स पेबर रिवालेशन सारी रियलाजेशन क्रेडिट बराबन मशिनरी स्टॉक डेटर्स लेस आड़ बार रिवालेशन क्रेडिट बिल्स इसेवल उसके बाद कैश एड बाइंग अलग अकाउंट शीतल कैपिटल है जटेबिट वालेंस शी में भी इंसॉल्वन बराबाब डेविट वालेंस इडिकेशन की वह इंसॉल्वन हो सकती है आगें नेक्स्ट ऑन देट अन अबो दे सब्सक्राइब करते हैं अलग वैल्यू पेड करने तो लिखने के जूरत नहीं थी यह नहीं लिखते तो भी हम फुली पेड करने आले लिएटीज वैसे हम फुली पेड करते हैं हां अलग वैल्यू पेड करने तो लिखो अगर सेम वैल्यू पेड करने तो लिखनी की जूरत नहीं वैसे हम पेड ही कर देंगे ठीक है आगे रियलाइशन एक्सपेंसे अमोंटेट टू 6250 ठीक है एक्सपेंसे है एन उसके बाद दे लास्ट वन सीतल वह दिकले एक वर ठीक है यह रिखार टू प्रिपर रेलाइशन अकाउंट कापिटल अकाउंट एंड बैंक अकाउंट टीक है करेश्ट है यह शे के लास्ट में तो इस साइड खुशिफ्ट होगा मुझे दिखेगा ठीक है क्लियर है सो डिसलेशन नमबर इलस्टेशन नमबर त्री पेज नमबर जो कुछी पही लेको 280 232 यस 232 यह दान देना सो सबसे पहले आएगा रियलाइजेशन अकाउंट चलो टी फॉर्मेट में टी फॉर्मेट में रियलाइजेशन अकाउंट इतना भी कुछ है इसे डिफिकल्ट एक आप्टर है इसे नहीं है अरे कॉलेज के तुम लोग के चालो या बंद हो गया अब भी क्या ले रही इतना क्या चल रहा है उनका इसे बुलाते हैं लेकिन मिराज वालों का बुलना बंद कर दिया ना मिराज वालों को और क्या करें जैता हुआ हुआ है तुम लोग कि पार्टनर है ना उसके बाद कैश और बैंक पार्टनर का लोन नहीं न सेपट करने को अगर लोन होगा तो हम उसको सेफ़ेट अकार मनाएंगे ठीक है करेशना जो भी बैलेंशिक में एक जगह पर लिखेंगे तो लिखने रहा है तो लिखने रहा है तो अच्छा तुझे पेंसिल होगा चाहिए पेंसिल चाहिए अच्छा निकाल मत निकाले कर तो प्रॉब्लिम में आ जाएगा ठीक है खतम बितम होगया तो क्या आगे रहीं ना आगे रहीं ना आगे रहीं रहीं आगे रहाइजएशन देन क्रेडिट क्रेडिट पर आएगा इसकी इंटरी नहीं नहीं तो इसकी इंटरी लिखना स्टार्ट करोगे ठीक हैं फिर रिजवर्फन ट्रांसपर करो बाई रिजवर्फन क्रेडिट है रिजवर्फन क्रेडिट है क्रेडिट पर जाएगा इंडियर रिजवर्फन क्रेडिट को नाइन हाज था टोटल तो थी से डिवाइड होगा अब्यस्लिव इसके इंट्री होगी रिजवर्फन क्रेडिट टो एस एम एस एम एस इस इस चीए जिसके सामने बाई वो डेबिट है आज सिंपल आज दाट फिर के आगे ख्रिडिटर्स अन बिल्स पेपल ग्रेडिट है रिए रिए रिटिवर्ट पेड़ दाल दो बाई संडरी लाइग संडरी लाइबलिटीज चीए क्रेडिटर्स अन बिल्स पेपल एक देर बुक वाल्यू क्लोज करते टाइम बैलें चित में तो इक लोगा हम अभी क्लोज कर रहें बेसिकली थर्टी सेवन ताउजन फाइंड एंड त्वेल ताउजन फाइंड टोटल कितना फिप्टी यस त्विप्टी थाउजन में तो लाइबलीटी साइड डन अब असेट साइड को हाथ लगाएंगे मशीनरी तो मशीनरी या तू संडरी अशेट्स तीके एक एक तू संडरी असेट्स तू संडरी असेड्स तू संद्रे असेट, मशिनरी, जो कुछ भी बुक वाल्यू पर लिको, 62,500, फिर है स्टॉक, बुक वाल्यू पर लिको, 37,500, फिर है आपके डेटर्स, बुक वाल्यू पर 27,500, आड़ीडी अलग से लिको, या पे पाए आड़ीडी, या आप संद्रे लाइबलीज में लिखत तो कोई फरक नीपड़ता, कट मत करते रहो, अलग से लिखा तो भी चल जाएगा, 2500, वैसे भी आड़ीडी का पेमेंट नहीं होगा, आड़ीडीडीड प्रोवीजिन्स का पेमेंट नहीं होता है, ठीक है, आगे, देन, बिल से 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 बल, बिल से से बल इस ट्वेन्टी तु Cashier bank अलग account आईगा, two balance brought down, two balance brought down, कितना है, 12,500, so we had 12,500 with us, and shital capital as a debit balance, asset में मतलब debit है, तो debit पे लिख दो, two balance brought down, this is 12,500, ठीक है, जो भी balance sheet में, tallyed information एक जगा पे जाती है, tallyed information एक जगा पे, गई, clear है आता, so we have close the book, this is subtitle कितनी आजाएगे, 1,49,000, okay, good, 1,49,000, ठीक है, अब asset sell करेंगे, liabilities pay करेंगे, 50 आती है, okay, let me, 500, 500,000, 1000 plus 1000, 2000, two carried, two carried मतलब भी आजाएगा, 64, 64, 64 plus 7, 71, 71 plus 30, 1,001, 1,001 plus 7, 1,008 plus 20, 1,0028, 1,0028 plus 22, 1,0050 आना चाहिए, 1,0050, 1,0050, आगे, ठीक है, 1,0050,000, good, clear है, next, 1,0050,000, आगे, अब asset sell करेंगे, उसके दो effect, cash increase होगी, relation credit, फिर liabilities pay होँगे, उसके भी दो effect, cash काम होगी, credit, relation debit, बड़ाबन, clear है, चलो, अब जैसे उन्होंने बोला है, चलो, asset sell करेंगे, buy, bank, cash oblique bank, stock से, जो मिला हो ले लो, it is 31,250, उसके बाद machinery से, जो मिला ले लो, कितना machinery से, 37,500, उसके बाद dators, 21,250, बड़ाबर ने, उसके बाद bills disabled, 18,000, बड़ाबर इतना मिला, I think इसके सिवा cash में कुछ आने वाला नहीं है, इसके सब total आ जाएगी, 1,001 carried, 252, 50, 500, 500, plus 500, 1000, 1 carried, तो यह आजेगा आपका 32, 32 plus 7, 39 plus 30, 69, 69 plus 1, 69 plus 1, 70 plus 20, 90, 90 plus 18, 1 lakh 8, 1,008,000, so cash ratio is 1,008,000, तो यहाँ पर debit पर आजाएगा, 2 realization, 1,008,000, इंट्री आगे, bank account debit to realization, bank debit पर, relation के credit पर, बराबर, clear है, आगे, अब payment करेंगे, 2 bank, उन्हें जो values पर बोले, वो values पर payment करेंगे, otherwise book value, जो भी हमने credit पर डाला है, उस value पर पे करेंगे, ठीक है, तो creditors को उन्हें बोला है, हमने 2% discount पर पेड़ किया, creditors कितने के आपके 37,000, credit, credit पर देखो, कितने के 37,000, credit, so हमने 2% less पेड़ किया, 37,500 minus 2%, 1% रहेगा, 375, 1% रहेगा, 375, 300 का डबल, 600, 75 का डबल, 750, 750, 750, 500 से 750 गए, पहले 500 गए, पहले 500 गए, मतला 37 बचेगा, और 250 गए, 36,750, 36,750, बिल्स पेड़ उन्हें बोला है, फुल में पे करना है, बट हमें कोई बोलनी की ज़रुवत नहीं थी, उतना हमें समझता है, उतना तो हमें आता है, कि हम कुछ लिखा नहीं, तो हम फुल पे करेंगे, यह पेमेंट होने के बाद, हमें रियलेक्शन एक्सपेंसेज का भी पेमेंट करना है, कोई एक करने करने हम है हम पैमेंट करेंगे इतने का पैमेंट करने हैं कि इसके सिवा कुछ भी पैमेंट बाकी नहीं है लाइडिटी सब क्लियर होगे, क्रेटेटेस क्लियर होगे, बिल्स पेडल क्लियर होगे, कोई पाटनर का लोन नहीं है, जो हम पेड कर सकते हैं, तो टोटल पेमेंट आ गया आपका, इतनारे 55,000,'ve Leta, उसका problem funk क्लियर होगे, तो टोटल अमट पेड इस 25,500 सोन, प्रेमेंट होगे, तो हेड़ी सब्स गए, by सब्सक्राइब करना है कि इसके सिवा कुछ है कि नहीं तो रिएलेशन क्लोज कर सकते हैं एंड जनरली लॉस रहेगा जब भी इंसल्वन से रहेंगे ना इंतरें पैसे से स्व लॉस में मेरे साथ से तो इपिज यह एक लाग है निट एक लाग है तो फिर एट थाउजन है एट थाउजन एट थाउजन एट थाउजन यह 10,500 इंग का लॉस है में ने क्या किया मैंने सोचा यहां पर क्रेड़ पर 50 डेबिट पर 1 लाख है मतलब डेबिट एक लाख है डेबिट एक लाख है क्रेडिट एक लाख लाख यह जहीं आप अब्विस्ली आपको टोटल करके करना पडेगा बट आप देख सब्सक्राइब करेट यरा ओंग है दिसी फुल्टिव सुथिए टोट्टिफाइड वाई लॉस और रियलाइज़िएशन प्रांस्पर्टू पार्ट्नेस इन देर फफेट सेंदर्शों कि यह बड़म बोलो कितना इक वाली फंद्रा फंद्रा एस्मस विप्टीन थाउजन फिप्टीन थाउजन फिप्टीन थाउजन दिवादें इंदा पी असा इक वल्पियासा ठीक है तो यहां पर डेविट किया जाएगा मडम चलो करो टू कि रियलाइजेशन अकॉंट कि 15,000 15,000 15,000 आगे देखो अगर इतना हुआ है तो अब क्या पोजिशन है पहले जो इंस्वाइट है उसको क्लोज करेंगे को इंस्वाइंट है शीता थर्ड पाटनर तो अब्वियस्लिए अगर वह इंसल्वन्ट है मतलब उसके कैपिटल में डेविट बैलेस है वाइडिफॉल्ट हो नहीं चाहिए अधरवाइस वो इन्सल्वन्ट हो इने सकती सुप यह तो बाट ठीक है उसकी नांबस इन्सपे पर मेरे लिए ते ऐ वन फाकर से सोघ्थ करेंगे अगर एंसल्व इंसल्वन्ट है मुंसका पहले क्लोस करेंगे उसका debit has to be more it is I think 27,500 minus 7,500 say 20,000 so debit balance है मतलब हमें उससे record करना है हमें शितल से record करने 20,000 कितने record करने 20 ठीक है शितल से 20,000 record करने उसमें से वह हमें कितना दे रही है 50% 20 में से वह हमें देगी या डिलिक लिखने का by cash by cash oblique bank into bracket final dividend उसने हमें कितना दिया amount नहीं लिखिए उन्होंने amount नहीं लिखिए ना perfect हमें दूरनी पड़ेगी so 50% of 20,000 20,000 का 50% 20,000 का 50% generally they will give you amount कि 10,000 मिले 15,000 मिले मत यहां पर उन्हें value धुननी को बुला है बाकी क्या हो गए मडम जो 10,000 जो उससे रिकवर नहीं होगा वो किसको debit मारेंगे यह जो 10,000 रिकवर नहीं होगा partners it is the loss of the firm these loss will be debited to remaining partners in their profit sharing ratio so यह 3,000 क्रिडिट होगा insulin partner को debit किया जाएगा इन दोनों के उनके PSR में ठीक है उनके PSR में आगे यहां पर buy क्या आएगा S के capital में buy क्या आएगा H छोड़के बाती सब आएगा that is S and M चितल छोड़के शुबांगे और मनीशा यहां पर शुबांगे और मनीशा के account में क्या आएगा वो दोनों छोड़के that is चितल clear है यहां तक clear है तो अपने अप चितल का account इंसल बातना का close हो गया समझा 20,000 उससे रिस्योदार उपर से अरे भाई नहीं समझा ना नहीं इसको बोल रहा हूँ नाम कहा रहे रोई खामकर तो आटेंड नहीं करता ना रेगुलरल नहीं ना यहां परकी मद आटेंड ने के अधूने भाई अरे वसमे शार्मा ने के वसमें कि अ कि अ कि अधर का अच्छा खिदर से दू प्रॉपर अ आपको कुटा लगा जिल्ला पुने चेखा आच आमन नगर चाहे हाँ संगर में तालोगा साकूर फुड़ यार या साइड लाला कोलर साइड लाला का त्या साइड लाला नगर साइड लाला है कि एक टो पहले बाद पढ़ाई भी नहीं होती यसे घर वाले कोई भी काम बोलते नहीं नहीं बोल सकते और अगर विलेज में रहोगे तो वहां पे रेंज का इस्यों है तो एकर और यह से ओर दो-तिन लोग है ठीक है इसकी इंट्री न मतलब तुझे जल इंट्री चाहिए क्या चाहिए है ने जलीजर पड़ना चाहिए यह से ना कि एस को न है शुभांगी एंट्र ही टो इसके डेबिट पर शुभांगी टेबिट फिर मनीशा डेबिट अमाउंट यहां सब्सक्राइब करेंगे उतना उनको करेंगे मतलब उतना उनको कम देंगे तो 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 यहां तक ले रहे हैं आगे देखते हैं अब इन दोनों का अपिडल शायद से क्रेडिटी इसमों इनको पे करना है ना आइधिंग यहां पर इसका 70,000 आ रहा है 70-20 इसको 50,000 पे करना है बराबर और इसको कितना पे करना है रहे है 25 इसकी पुटल कितने आगे 45,000 आ 45-20 परफेक्ट तो यहां पर आएका तू बैंक इन्टू ब्रैकेट फाइनल सेटलमेंट फाइनल सेटलमेंट फाइनल सेटलमेंट यहां पर पेमेंट हो गया पहले तो इससे 10,000 आगे यह ले लो इससे 10,000 आगे तू चीता 10,000 एन इन दोनों को पेमेंट किया बाइ, शुभांगी एन मनिशा शुभांगी का पेमेंट है 50,000 एन मनिशा का पेमेंट 25,000 आपके पास कैश नहीं लोनी चाहिए 1,20, 1,30,000 एन रिसीट इस 1,30,000 एन रिसीट इस 1,30,000 एन रिसीट इस 1,30,000 एन रिसीट मतलब क्या बिजनेस बंद करना है तो असेट सेल करेंगे तो पैसा आएगा और फिर वो पैसा हम लाइबलिटीज को पे करेंगे और फिर जो बचता है वो पार्टनोर को मिलता है और सब बुक्स अपने आप क्लोज रहते हैं अच्छ विल टाली कैस्ट आली हो गया कैस्में कुछ बालिस नहीं बचता दर इस एप रूसीजर पहले बुक्स क्लोज करना फिर अच्ट सेल करना फिर लिएपिलिटीज पे करना और कैपिल पे करना लगे लिए लिक लिए लिए लिएगा तो बीचलेगा क्या करा वो आगी रिएलिजेशन अच्पंट डवित तो असे सगन्धे रिएलिए अच्ट ओंड यटिवित लागे लिए लाख कृति तो मशनरी 62 500 तो स्क 37 तुड़ देटर 27500 तो बिल्स सेबल 22500 तुड़ फिर धिर दुसरी इंटर डिए लिए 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 ल लोगी इसे गया लोगे जिसे अगे फिसे आगे अर्छ इट ताऊजन असे डेविट पे लोगे तो नहीं हो। फिर लाइलिटीज का पेमेंट हो जाएगा, लाइलिटीज अकाउंट डेबिट तुर बैंक, शारी, रेलाइजेशन तुर बैंक, 55,500, 55,500, यह सब पेमेंट होने के बाद, यह लेप्ट विच सम लॉस, यह लॉस कापिटल में ट्रांसपर होगा, इंट्री होगी, पार्टनर कापिल एकाउंट डेबिट, तुर रेलाइजेशन, रेडिट, एस अकाउंट डेबिट, सुमहांगी डेदा बनेट, मनिशा डे बिट पंद्रा एंड शितल डेबिट पंद्रा तु रेलाइज़ेशन क्रेडिट इदना में 45 ठीक है इसकी इंट्री हो चुकिया इसकी इंट्री करनी है इसकी इंट्री क्या थी मादम रिजर्फंद अकाउंट डेबिट रिजब लिखा है ना तो बाइ रिजब फ़र्फंद मसलब रिजब अकाउंट डेबिट तु एस तु एन तु एस अगे फिर क्या होगा पार्टनर से परिस आगे ये इंट्री हो चुके ना लॉस ट्रांस्पर हो लिए बरावन ना अब प कि इन लोगों को ट्रांस्पर किया कि इसको शुभांगी डेबिट पाच हजार मनिशा डेबिट पाच हजार शीतल क्रेडिट टेन ताउजंद शीतल का अकाउंट क्लोज हो गया बिंग कापिडल डेफिशेंसी अब शीतल ट्रांसपर तु सॉल्मन पार्टनर से इंडियर क पेमेंट किया जाएगा शितल को पेमेंट होगा 50,000 अनिशा को पेमेंट होगा 25 अशुभांगी अकाउंट डेबिट तु तु कैश अकाउंट रेडिट या बैंक अचाउंट्रीट सेवंटिफव ताउजंद एंसर डन ठीक है next इसमें इस प्युक्त रहेंगे रहा पीछे अन्सॉड में पीछे अन्सॉड में क्वेशान रहेंगे रहेंगे इसके जायसे वन पाट्नर इसौलाइब एट आएट आन नाइट चुक्ट्ट नम्बर एट क्वेस्ट नम्बर एट पेज नम्बर 248 क्वेस्ट नम्बर एट पेज्ट नम्बर 248 कि यह करती तो गरने तक है प्रश्टे इपने आज़का कि अगर्व करती नम्बर 238 अगर्व अगर्व नागर तेंटर आज़कर अगर्व थी आप पॉपके अगे पर्मेंट रोख करके रखो कुल कुल से अकाउंट आएंगे रियलाइजेशन रियलाइजेशन अकाउंट विन यू क्लोज दे बिजनेस आप कमपनी भी बन करोगे ना तो रियलाइजेशन आता है रियलाइजेशन अकाउंट इस कॉममन है डिजलूशन भी करोगे कमपनी लिक्विडेट करोगे तो भी आकाउंट आता है अकाउंटिंग में गए इधर रहना चाहिए का आप दो लिक्विडेशन यह अकाउंटिंग एफ यह इदिन अपर्विडेशन अपर्वे शल्वेशन आता है कि यहां पर डिजुलूचिन ऑप पर्टनेशिप पर में इंटर में चाप्टर है थोड़ा उसमें पिस्मिल डिस्ट्रिबिशन है यहां के फांडेशन में भी फांडेशन बोल रहा हूं इपाइबी कॉम में मैक्सिम लास में अधर है यह स्टेट्व कापिटल में तर्ट स्पेसिमें आफ रिलाज़जेशन अग्वं देख ट्रीटमेंट आप गुडविल वही है इप गुडविल अपेसी ना बैलेंस इंट वो रिलाशिए ने डिट पे जाएगा रहा हूं अगर नहीं रहेगा तो रिलाशिए ने टो क्लोज होगा राइट इप गुडविल दस नॉट आपर इंट इंट इस रिक्वाइट प्लोज डिस इस इफ शम्टिंग इस रिलाइस्ट और गुडविल पर्चेस्ट बाइब आप बन अप गाटनर असे पाटनर लेके जाता है विजल इंट गुडविल या विल सेल इतु जो कुछ बिल्एगा रिलेक्शंस प्रेट होगा रहेट इन इदर कैश अकाउंट इस देवित अगलाराइट अर पांतनर अपर अपत बाइट होगा अंड रिलेशल पेटोगा आप फही चीज़ पर्टनर्स लोन रिपेड उसके बाद रिजोस पार्टनर्स में डिस्टिबिट किये हैं आप वही देखोगे एंड में कापिटल पेड कर दिया उन्होंने केसे दिखाया देखो आप देख सकते हो यहाँ पर देखो प्लैंटन वस्तरी अकॉंड है रिलेक्शन में ट्रांसर क यह सब अकॉंड प्लोज हो गए एंड में किसमें आके वाइटा रइट रेलेक्शन की आपका ट्विल के अकॉंड है कुछ अलग नहीं है वही आकॉंड है कि कापिटल अलग अलग निकाले होने बस आप कुछ भी करो यह सब कर सकते हैं अब यह भी क्वेश्चन कर सकते हो बताएगा और कॉंसेक्वेंस्स ऑफ इंसल्मेंसी अफ़पार्टन रेको क्या लिखा हैं नहीं देना इप पार्टनर इभी कैपिटल अकॉंड पशेट पार्टनरीजएव डेमिट आफ्टरीश्यर of the loss or profit has been adjusted theory realization का जो भी profit loss रहेगा अगर debit balance है तो and the firm will not have sufficient cash or assets to pay off the amount due to other partners until the amount is repaired by the partner whose account rate is debit balance वो बोल रहा है कि अगर किसी partner के account में debit balance होता है firm के पास उतना कम रहता है firm does not have that much cash so that they can pay to solvent partners in full तो जब तक वो आपको पैसे देगा नहीं जब तक आपको शीतल 20,000 देगी नहीं तब तक आप शुभांगी और मनीश्या को पूरा उनका पेमेंट नहीं कर सकते तो वहीं लिखाए if however partner is insolvent the amount will not be realized उससे उतने पैसे नहीं आएंगे तो शीतल से 20,000 आने ते बट आगे काली 10,000 तो दस अज़र इतना कम आया उतना उनको लेना पड़ेगा right if partner is insolvent the amount will not be realized in such a case the deficiency may be born by the solvent partners in their profit sharing ratio और according to the principle settled in well-known course गार्नर वर्से मरे मैंने उस दिन बोला भी ता चीतल का है वो किस रश्यो में डाला हमने हमने कौन से रश्यो में डाला PSR में अगर वही capital रश्यो में डालते तो वह होगी गार्नर वर्सेस मरे केस ठीक है in latter case मतब या तो कि अबर गार्नर वर्सेस मरे केस the deficiency will be born by solvent partners in the proportion of their capital and not proportion in which they share profits and losses but हमें गार्नर वर्सेस मरे केस नहीं है if a partner goes insolvent then the following are the consequences first the partner educated as insolvent ceases to be partner on the date on which the order of education is passed जिस दिन किसी partner को insolvent बोला गया उस दिन से वो partner नहीं है right because as per Indian contract 1872 there are some certain persons who are not capable to enter into contract like idiot so idiot is idiot मतलब वो दिमाक से इसको समझता नहीं वो he cannot minor then insolvent partner और insolvent person cannot enter into contract so they are prohibited from entering into contract उनके साथ के contracts are void advantage पहले से ही illegal होते है illegal नहीं वो contract ही नहीं होते illegal कब होगा contract है फिर illegal होगा यह contract ही नहीं होता तो illegal का कोई सवाल ही नहीं so insolvent partner जिस दिन code के order हैगी वो insolvent है actually खुद को apply कर रहा था मैं insolvent हूँ या आपके creditors जैसे reliance के case में हुआ है reliance इसका नहीं बोल रहा हूँ मैं मोटा भाई का नहीं बोल रहा हूँ दूसरे का उसके case में creditors have applied के reliance दूसरे भाई के ना उसको क्या कर दो insolvent कर दो डिक्लियर तो they can recover the amount उसके assets वगरे auction हो जाएंगे पैसा निकलेगा या तो खुद होके insolvent declare करो या आपके creditors आपको court में खिषते insolvency court होता है उसमें the firm is dissolved on the date of the order right of the education unless there is a contract to the contrary try to understand education मतलब court order pass करती है उसको बोलता है educated ठीक है आपने movies देखे होगा हिंदी movies कि अभी तक order नहीं फिर भी उसको लोग बोलते है यह murder है यह lawyer बोलता है कि अभी तक कुछ सीने कुछ बोला नहीं लेकिन इसका नाम बनाप हो है मेरे client का ओकर देखा होगा कोट जब तक अडिवेट नहीं करती तब तक कोई दूशी नहीं होता समय में आ रहे है तो दट इस देखेस मतलब कर सकते कि हमें फिर्म कंटिन्यू करनी है बट उसके लिए आपका अग्रिमेंट होना चाहिए पहले से लिए निक्स देट अप्ट पार्टनर इस नोट लाइबल पर एनी अक्ट अप्ट अप्ट अप्टर देट आफ इंसल्वनसी है एक बार वह इंसल्वन्ट हो गया उसके जो भी पेमेंट होने के बाद उसके बाद फोर्म उससे कुछ ले नहीं सकते है द फ्रम कैननाट भी हेल डाइबल फर एक्स दो देट इंसल्वन्ट मात्मर्ट अचली इंडिन पार्टनर्शिपेंज़ एक्ट क सब आपको वही बोल रहा हो कि जो भी आप करोगी ना वही होता है दूसरा कुछ नहीं इसमें यहाँ पर एक और रहेगा लिक्विडेशन अफ कमपनीज आप यहाँ पी भी देख सकते हो यू विल फाइंड रियलाइजेशन अकाउंट या लुकुल केजना लुकूदरोन अफादिख सकते हैं चरहाँ विल फाइं में चंपर लुकू यहाँ आपको होना अपलेशसर्य को सब्टन हैं भी इस ना आपको inflam दलहाँ आपकोंड कर शीनलीज शपर प्राइंट इसे नहीं कि कुछ भी चीज़े चल रही है ठीक है आगे है तो चलो क्वेश्चन नंबर एट करना है राइट क्वेश्चन नंबर एट पेज़ नंबर है आपका 248 है दान देना कर में जिए को स्बस्ट्दिया कम ढुंट करें वावस्टल में श्यान,ार्धर ना also,There are वेश्चन नंग में बलन,श्वेश्चन नंबली कान में,बलाभ मैं बलन सुए प्तने चीज़े। पॉजिटिव है उनसे रिकर्व कुछ नहीं करना है रिजर्वर्फंड पार्टनेस में डिस्टिबिट हो जाएंगे राइट फिर लोन फ्रम तुकराम सेपरेट अकाउंट विकास्ट तुकराम इसे पार्टनर नहीं वारी शूर आच्छा तो यह अला थर्ड पार्टी लोने रेलेशन में जाएगा यह तीनों चीज़े रेलेशन में जाएगी यह तीनों चीज़े रेलेशन में जाएगी यह तीनों चीज़े रेलेशन में जाएगा यह रेलेशन के क्रेट पर जाएगा ठीक है कैश को किसमें डाल देंगे बैंक में कैश को किसमें डाल देंगे बैं बैंक अकाउंट यह ओपन रहेगा अगे असे अलाइस बिल्डिंग मशिनरी फर्नीचर इंवेश्मेंट्स बिल से बलंडेटर और लिए लिए लिगने की जोरत नहीं थी वह इसे हम पेई करने आले वह नहीं वह लिखने के बाद हम पेकर रहे हैं इसे नहीं हमें खुद होके पेकर नहीं है समझ लेना नहीं दा कॉस्ट अप्रेलाइजिशन इसे अटने डिजलोशन एक्सपेंस और रिलेशन प्रेटर राजाराम बिकेम बैंक्राफ्ट एंड रूपीस 1100 ओनली कुल भी रिकर्ड फामी इस इस्टेट शो रिलाइजिशन अकाउंट बैंक अकाउंट पहले कॉपी पेस्ट कर लो जो भी बैलेंशित में एक जगह पे लिखना है ठीक है लेस्टार्ट रिलाइजिशन अकाउंट कोई प्रॉल्ब्स निट्टाइम है अगर अभी भी तुस रिकर्ड कर लेगा तो कोई इस्व नहीं है होता है चीज़े इतना कुछ नहीं है तेरी फ्रेंड में न कोन क्लास में कि कोन लड़की आचा तुम सेन कॉलेज के हो ना वाड़िया ही ना क्वेशन ना वाड़िया है क्वेस्ट नम्बर एट पेस्ट नम्बर एट पेस्ट नम्बर टो फॉर्टी एट पेस्ट नम्बर टो फॉर्टी एटेक है फ्च नम्बर टो फॉर्टी एट रेलइशन अचांट ठीनो पाटनर्स के नाम okay سите رام گंगाराम and राजाराम ठीक I need to open bank account cash account closed by transferring the balance to bank करेंगे पेमेंट करेंगे उसके रियाज़शन के लिए एंड कैश या बैंक जो कुछ भी वह पैसा आया गया ठीक है लेट स्टार्ट करेंगे जो भी बैलेंगे पे जगर पर आएगा चलो कॉपी पे स्टार्ट कर दों कैपिड़स के क्रेड़ पर बाइड बैलेंज बाट डाउं मैं बैलेंज बाट डाउं सिस्टी फाइट आउज़न फॉर्टी फाइट आउज़न एंड सेवन थाउज़न क्लियर कैपिड़स यह है कैपिड़स के मतले इतना उनको पे करना है फिर रिजर्व फंड लाइविटी में प्रांस्पर कर देंगे बाइड रिजर्व फंड इंडियर पेसर विचिस फोर इस्टू इस्टू ऑट जी एट ताउज़न मतलब कितना आएगा एटीन ताउज़न जूर्ड बाइए six plus nine two thousand आता है ना मतलब eight thousand four thousand six thousand ठीक है clear है distribute funds distribute होगा फिर P&L भी है वो दिस्टिबिट होगा, by profit and loss account, by profit and loss account, कोन से ratio में 4 is to, 2 is to 3, इस ratio में distribute होगा, 4 is to, 2 is to 3, 5400 divided by, तुम लोग 8 करोगे न, 8 करोगे न, 5400 divided by 8, 9 है क्या, टोटल कितनी है उनकी, 9, मतलब, 600 आएगा, 6 multiplied by, 2,400, 1200 and 1,800, perfect, उसके बाद, loan from to current, by, sundry liabilities, liabilities को relation credit पे डालो, sundry liabilities, loan from to current, कितने का लोन है रहे, 10, इसको 10,000 पे करना है, ठीक है लोग तुकराम को, उसके बाद, creditors का कितने का पेमेंट करना है, 12,000, bills payable का पेमेंट करना है, 4,600, इसके सब टोटल आगे, तीनों के पेमेंट की टोटल आगे, 26,600, 26,600, ठीक है, आगे, तो liabilities are done, अब assets है को transfer करेंगे, two building, two sundry assets, balance sheet में जो assets है, relation के debit पे आएंगे, balance sheet में जो liabilities है, वो relation के credit पे जाएंगे, ठीक है, अब कौन-कौन से assets sale करना है, हमें building sale करनी है, 55,000, then, machinery sale करनी है, 25,000, furniture sale करना है, furniture sale करना है, 12,000, investment sale करना है, 15,000, बराबना, बिल से से वाल है, 3,500, जो भी balance sheet में values दें, मैं वो आपे लिख देता हूँ, copy paste कर रहा हूँ, data's, 21,000, then, stock, 28,000, then, इतना से बासेट से, 1,67,000 में से मुझे 7,500, नहीं लेने, so, 1,59,500, 1,59,500, total asset कितनी है, 1,67,000 गेना, total asset कितने कितने गे, 1,67,000 के, उसमें से ये दोनों चोड़के मैंने सब डाल दिया, तो 7,500 छोड़के मैंने सब ले लिया, तो 1,59,500, ठीक है, आगे, clear है, अब एक-एक सेल करेंगे, उन्होंने जैसे बोला है, asset sale करेंगे पहले, buy, asset debit pair, अच्छा, cash को भी debit, ठीक है, यहाँ पे, अब भी दो balance बाकि है, two balance lockdown, bank में कितना है, bank में 5, sorry, 2,000 है, cash, 5,500, अब हमरे पास bank में total कितने आ गए, 7,500, हमरे पास total कितने हो गए, 7,500, clear है यहाद है, this is the first step, जिसमें balance sheet एक जग़ पे जाती है, this is the step one, ठीक है, assets कहाँ पे गए, realization के debit पे गए, liabilities कहाँ पे गए, realization credit पे गए, capital and resource किसमें गए, capital में गए, bank and cash balance किसमें गए, अलग account बन गया, cash account या bank account में गए, ठीक है, this is the step one, अब step two में हम क्या करेंगे, asset को sale करेंगे, चलो एक-एक asset को sale करेंगे, everyone, buy, asset debit पे, उनका sale credit पे होगा, आप position by cash या buy bank लिपना होगा, उनने जिजिस value payment sale करने को बोला है लेंगे, building कितने पे sale होगे, आच उनने value लिखी है, 46,750, उसके बाद machinery 18,550, उसके बाद furniture 9600, उसके बाद investments were sold 10,650, bills disabled and debtors, both are sold at 20,000, उसके बाद होगे, यह सब अल्मुष सब assets, building sale होगे, machinery sale होगे, furniture होगे, investment होगे, bills disabled debtors, stock का नहीं लिखा करें, stock sale नहीं हुआ न, नहीं हुआ तो नहीं हुआ, stock से, asset sale होना mandatory नहीं है, ठीक है, तो आगे, मतलब stock की stock loss में का नुट हो गया, simple investment, stock है, बट उसको कोई लेने, कोई रेडी नहीं हुआ, stock debit पर है, बट प्रेडी पर उसके बादे में कुछ आया नहीं है, तो वो लॉस हो गया, अपनी अप लॉस हो जाएगा, हमें धूरना नहीं है, आगे, कितना आगे है रहे, अच्छा, निकाल रहे हो, 50, 50, 100, 200, 2 carried 9, 9 plus 5, 14, 14, 20, 20 plus 6, 26, 26 plus 7, 33, 3 carried, 3 carried, इतना है डी, कितना तै 1,600, ठीक हे, 1,6,300, OK, Good, 1,6,300, परभल, तो, यूरी सोड, 1,6,300, आपको कितने परेशे मिले, 1,6,300, बैंक बैलेस, इंकレूस करो, 2, Realization, 1,6,300, 1,6,300, ठीक है, 1,6,300, ठीक है, 1,6,300, कि अगहाई इतने हमें पैसे मिले असेट सेल होने पर देल आगे कि अब सेटीड पर करेंगे लाइबटीड इस क्रिडिय पर उनका पैमिंट पर होगा टू अनुआ बाइंक, उन्होंने जिस वाल्यूपे हमें पे करने को बला हम करेंगे, और लाइबिटी सब पे करने, बले ही वो क्वेश्चन में ना बोले, विडाउट रिपेमेंट आप लाइबिटी ता बिजनेस बंद नहीं कर सकते, ठीक है, तो उन्होंने जो बोला है, और लाइबिटी वर पेडिन फोन, तो हमने लोन, लोन फ्रम तुकराम पूरा पेड़ किया, कितना? दस हजार, फिर हमने क्या पेड़ किया, क्रेडिटर्स, कितना? 12,000, और फिर बिल्स पेड़ चार हजार, 4,600, तो टोटल पेमेंट कितने का हुआ? आच्छा, रिलेसटन एकस्पेंसिस का भी पेमेंट हुआ है? 800, तो टोटल पेमेंट हुआ, 27,400, 27,400, तोटल पेमेंट हुआ, 27,400, ठीक है, क्लियर है तोटल पेमिंट वा 27,400 क्लियर है यहां तक आगे ठीक है कोई अब यहां पे पेमिंट हो जाएगा तो कैश्च कम हो जाएगी बाई लिको रिलाइजेशन उत्ता डेपीट हो जाएगा बाई रिलाइजेशन तो 27,400 हो गया पेमिंट हो डिवट लियाएजेशन क्लोज करना है यहां से मैं नेन में क्या सूछता हो जैहां पे मेरे लाट शिवाल में यहांаров मेरा अल्मुस्त वानलक शिक्ष्ट के आट्सो रुपए का बरवन ना रुपए का लॉस दिख रहा है ना ट्विंटी-शिक्स तॉज़न के लाइबिटी से फेड हुआ है ट्वेंटी-शिक्स तॉज़न च्रियाट फॉर हाँ पर आट्सो का लॉस है असे टे फ्टे रेक्ट लाग फिट्रें ताॉजन सम्तिंग के पैसे मिले खाली 1,6,000 लॉजिकली लॉस है ना मज़र डेपिट इस दो और फिर करो ठीक है आगे यहाँ पर 800 का लॉस है यहाँ पर कितने कराएगा 200 तो मुझे यहाँ पर दिख रहा है और यह 500 होगा 53,000 तोटल मेरा लॉस 54,000 का है 54,000 मेरा लॉस 54,000 का है जो मैं मेतल्स फॉलो करता हूं वो आपको आपका एंसे करेक्ट है वेरिफाय करने के लिए एक्जामे यह मेतल्स यापको प्रॉपर डेबिट करिट दिखाना पड़ेगा मैं क्या सोचता हूं कि मेरे लाइबरिटीस 26,600 के थे मैंने उनके लिए 27,400 पेड़ी क्या वहाँ पे मेरा 800 का लॉस है फिर मैंने क्या सोचा कि 159,500 के असेट से उनके बदल में महुझे काली 1,6300 मिले तो पहले मैंने उसको स्प्लिट किया 500 and 300 मैं जान पुझके 500 and 300 वहाँ पे मेरा 200 का लॉस है और फिर 159 and 106 वहाँ पे 53,000 का लॉस है तो टोटल मेरा लॉस 54,000 का है लॉस है मतलब डेबिट मतलब लॉस तो डेबिटी दूर्ट के साइड पर आएगा बाई लॉस और रियलाइज़ेशन ट्रांसपर्ट विए लॉस किस करेगा पार्टनर्स करेगा 54,000 का लॉस है तीनों में बटेगा S, G, R 9 से डिवाड़ा मतलब 6 6 मल्टिप्लाइब 4 यहां पर था कहां पर तो यह यहां पर थाउजन में रहेगा 24,000 12,000 and 18,000 लॉस की वज़े से कैपिल कम होगा अगर फर्म लॉस में तो कैपिल अब्विसली कम होगा बढ़ा ठीक है तो कैपिल के डेबिट पर आएगा ओनलाइन अगर किसका डाउट तो पूछो रहें यहां ना कोई आटिंग कर रहें ना में जोर्टी तो ऑनलाइन ही आभी भी कोई इस्यो नहीं ठीक है रक्षान वो आपनी प्रेजेंटी लागाता है अरे रक्षान तु सिम्रोन को क्या बोल रहा तरे कल वो मुझे कुछ को बोल रही थी मैंने पहली बोला है कि 15 दिन नहीं करने ट्वेल्थ ट्वेल्थ ठीक से करनी है लेकिन मैंने इसन नहीं बोला मैंने इसन बोला है कि आपको 15 दिन पर हेले फांडेशन को छुटि भी लेगी ठीक है आगे वो लड़की मुझे बोल रहे है कि सर आप एसे बच्चों को किछ भी क्या बोल रहे हो ठीक है आगे नेक्स्ट टू देन यहाँ पर आएगा रियलाइजेशन डेबिट रियलाइजेशन क्रेडिट पर है तो यहाँ पर डेबिट आएगा रेट्टू रियलाइजेशन 24,000 12,000 18,000 तो अब देखो जो इंसल्वंट है उसके कापिटल पहले क्लोज करना है कौन इंसल्वंट है तीनों में से थर्ड वाला या थर्ड वाला थर्ड वाला इंसल्वंट है मतलब उसका कापिटल डेबिट रहेगा डेबिटीज रहेगा देखो क्रेडिट उसका कैपिल दोंड के अच्छा उसने आपको कितना दिया है रहें वन थाउजन वन आप डिलिकली कैश लिख सकते हो बाइक कैश या बाइक बैंक इफ नो दो वैलू लिख दो उससे कितने आगे हमें 1100 उससे आगे 1100 पार्टनर ने कैश दी कैश अकाउंट डेबिट टू पार्टनर कैपिटल मरबन कैश के डेबिट पर आएगा तू राजा राम अब भी उसके कैशल में बालेंस रहेगा वो उसके डेफिशेंसी है एटीन ताउजन उससे लेने है डेविटी इस वाट वाट वेव टू पेज एटीन ताउजन में से माल रही है मैं माइनस फुल थो थो थाउजन मिफिन फिप्विटीं सिख राजा राम उससे अभी भी दोजार सो लेने राजी है उससे अभी भी 2,100 रिकवर करना बाकिए हैं वो आपको देर आये का नहीं अच्छली किपना रिकवर करना तरहें उससे ओर रिकवर करना था 3,200 3,200 में से उसने हमें 1,100 दिया और हातों पर कर देवले इससे कुछ नहीं दे सकता तो यह जो उससे रिकवर नहीं हुआ है उतना ही लोगों को कम पे करना पड़ेगा तो हम क्या करेंगे इससे जो रिकवर नहीं हुआ है यह डेबिट मार देंगे रिमेनिंग पार्टनर्स को पर फेर यहां पर 2,100 उनके रिश्यो में क्या रिश्यमाणब टू इस तू मतलब 1,200 मारे शेयर को यहां गया इन दोनों को डेविट मार दिया इन दोनों को बीट को बेंगे थे तुमारे पार्टनर पैसे देने रहे है तो वह जितना नहीं देगा उतना आप लोगों को नहीं मिलेगा, as simple as that, इसके अकाउंट क्लोज होगे, यहाँ पे लिखा जाएगा, by, S and G, यहाँ पे लिखा जाएगा, to R, बरबर, so, इंटे आगे, S अकाउंट इबिट 1,400, S को कम मिलेगा, 1,400, G कोड कम मिलेगा, 700, G अकाउंट इबिट 700, to R अकाउंट आप है, and, हमें शायद से इनको पे करना होगा, let's see, 73 plus 2,400, 74,400, minus, minus, 74,400, minus 1,400 is 73, 73 minus, are you sure, हाँ, ठीक है, 73 plus 2, 73 plus 2, 75, 75 में से, मतलब, 74 रहेगा, 74 minus 24, I think 50, 50, 50, 50, तो हमें S के, इसमें credit balance है, वो हमारा liability है, वो हमारा owner, उसको हमें pay करना है, 50, और इसको कितना पे करना है, लिका लो, इसको, 50,200, minus, 500 आएगा, 1 carry, 3, 3, 3, 3 minus होगा, तो, तेरा minus होगा, 37,500, 500 ना, मेरे, क्या से, 200 किदर है मेरा, 50,200 आगा, उसमें से, तू क्या minus करेगी, 12,000 तो, बच्चा कितना, 37,500 ना, आट वहीदों बोल रहा है, 37,500, आट वहीदों बोल रहा है, तू क्या बोल रहा है, इसको, अभी भी उसको कितना पे करना बाखिया, तो, एसको पे करना है, 50,000, जी को पे करना है 37,000, पे कर तो, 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 और दूसरे पार्टनर को पेड़ किया बाई जी को पेड़ किया इतना पेड़ किया हमने 37,500 and now you can see your cash अपना टैली हो जागे जितना रिशीते उतना पेड़ हो गया so it should tally at 900 4, 1 carried 1,14,900 1,14,900 चलो जल्दी जिनको लिखना है capital लिको जल्दी अभी तग एक ही नोड़ बुखते हैं पूरे साल में लिखते हैं लिखता है anyone has doubt हम तीन ही दिन लेंगे morning में लेंगे ठीक है मतलब हो जो वैसे हम alternate day ले रहे था तो तीन दिन ले लेंगे maths account maths account आई से ही चलेगा ठीक है जिनको आना है आ सकते हैं जिनको नहीं आना है घर से कर सकते हैं वैसे कोई mandatory नहीं है it's your choice जिक है पूरा offline रहता है तो फिर boards use होते है सब चीजे होती है बड़ थोड़ा दोनुस manage करने तो accordingly बड़ अटलिस सामने सामने थोड़ा फरक पड़ता है मुझे भी पाता जालता है कर रहे है नहीं कर रहे है तेरा first name क्या है शुती शिंदे ना तुरे नीको किजर है मतला हड़प सर हंड़वाड़ी तु किजर है नीको शावनी वड़गा उशेरी तुरे अधों बहुत तूर रहती है फिर कात्रस कॉंट ओड़े उधरीनों के उधर रहती ना जरीन को नहीं जान दीगे अच्छा तू इधर में विष्टांग वाड़ी तू रहे वागोली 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 थोड़ रहा थे चोरनी वाइस मझे प्रपर वागोली थोड़पूड केस्टन फाट्टा होगा रहे तू रहे में तू ले नामबोने थे वागोली वाले थे आले थे मानीमी नहीं रहेगा तू जल्द आई होगी वैसे अधरवैस बहुत मुश्किल है अच्छु अच्छु एरवड़द यह अडप्सर रहती है तुन भेज़ दीख रहता है तुझे रूंक बड़ाई वन काले जाले है बुक्स वागर है कैने अतन ही जाइचे पड़डू से लौगड़न के आस्टेश नहीं तो चीट अब्धेश तुछिंट नहीं है नॉर्मला टो आप तो कुंसा क्वेश्टिन हुआ एंध दून करने नाइन फॉद्टि नैंधbane फॉलंग इस बाद एक ब्रेक लेंगे पाच एक बाटनर्स का ठीक है फॉलंग इस बाद शीट आफ वाइब वाइब संजय एंड संटोश ठीक है जागे उन्हीं बैलेंशीट अपिटल अकाउंट दे उनने वाइब आण संजय ज्याओ इंगें उन्युक्रेडिटर्स OD, OD अकाउंट इस एंग ऐच बैंक अकाउंट विद्यूट बैलन इसें बैंक अकाउंट सेप्रेट एंगे क्रेडिटर्स र मतलब करीड में अलग अकांट आएगा श्राइब करेंगे प्रेंड और कापिटल से माइनस होगा प्राप्लेंट हो सकते हैं नौट नेसेसरी क्वेस्चन पढ़ना पढ़ता है लिए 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 लाइबिटी के बारे में कुछ लिखा नहीं मतलब वो सेल नहीं हुए बारे में कुछ लिखा नहीं मतलब वो पेड हुए एड यह बैलेंशित वाल्ट तो यह लिए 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 अग्वेटिक नहीं दूट है हम लेते ही में मस्नेर एक बुख वाल्ट है क्रेडिटर्स अलाउट डिस्काउंट अट रेट आप 10 परसें ठीक है उनको 10 परसें कंपेड करें क्रेडिटर्स को आगे संतोश्कुल परें ओनली 25 पैसे रुपी उससे हंट एक रुपए में से 25 25 परसेंट रिकार हो गया हंडेड रुपी जयतों 25 रुपी जाएंगे 10,000 तो 2,000 फान दाएंगे लाग डागे कंटीजेंट लाइविटी अगेंस अफर्म 9,000 क्लियर कंटीजेंट लाइविटी 9,000 रुपी स्पेड के है सिंपल आज़ा है हम पे करेंगे रेलाइशन तो कैश ठीक है मादम करें साथ सिंपल है आगे रिविजन के लिए मैंने अलग से नोट्स बना के रखें तो आइविल भी शेरिंग जब फांडेशन के निश्विक में बुक्स आएंगे उसके साथ वो भी आजए तो हम वो सॉल्ल करेंगे रिविजन में ठीक है रिलाइशन उसके बाद क्यापिटल्स आप बैंक ना ओडी मतलब बैंक की अधिक ने दो लोग है या तीन है तीन है तीन है तीन है तीन है एक डेविड वालेंस पर असे साथ पर फिल उसके बाद किसी पार्टनर का लोन नहीं है पर बैंक अकाउंट है बैंक अकाउंट ओपन करो विट निगेटिव बैलेंस ओर राफ अन्फेवरेवल बैलेंस ब्यारेस में प्लस माइनस प्लस माइन रहेता है लगिड उससे वा पारिंग इनतीनो कई था सून आम है यwick वैभॉस लगन को को भिड़ाय संब्या दिए व्यॉवस जैन संथोष वैभॉस वैी वैभॉस नही टसम इंट संथोष अच्छा ये भी दोली पाटिए वो उंकर शिंदे भी उद्धर रहता है तो जानते का उंकर शिंदे तेरी कॉलेज का ये तो यह से वाड़े अच्छा जा नहीं नहीं तो मंट लगा हाथ ओवर एने दे राज तो रूम पाटनर है राज तो आज अपसेंट असल तो काई प्रेजेंट आस तो तेला समयते हो हाँ मी लेक्चा चाले पर तो फेस्बूक लागा तरेट फोटो डाकर तो इंस्ता लागा तरेश्टेटरस लाखे आया वाटता अन्हीं अन्हीं आयमथ तूरा आज पहले नूम पाटनर है पहले पहले करें सब्सक्राइब नाइन या टेन नाइन पेज नंबर 248 पेज नंबर 248 ठीक है मादम लेट स्टार्ट जो भी बाइलेंच पे एक जगह पे लिखेंगे लाइबिटी सेट पे जो है वो लिखेंगे असरे पर बेबिट पर लिखेंगे बाइब आने लाइन बाइब नुक्ताओं पर तर्टी सिक्स ताउजन ट्वेंटी सेवन थाउजन क्रडिटर्स रेलेक्षिंग पे अगर एक ही लाइविल्टी यह तो वाई संट्र लाइवरी लिकने में फाइदा नहीं है तो डिले की पाइटर्स लिक्ते जाओ इप दियर और मोर देन वा लाइविडिक तो संड़ी लिखने में पॉइंट है फाइटर लॉजिकली 12,000 एक लाइविडिक ले संड़ी किदर से आ गया अलग अलग है तो बोलोगे ना तो ओर्ड्राफ्ट बैंक में क्रेड बालेंस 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 बड़्नॉट इतना रहे एटीं कि एटीं नेक्स्त आगे बीट पे जो है अब यहां पे लिखो टू संड़ी असेट्स पूसंडरी असेट्स मशिनरी 6,000 गुडवील 9,000 पैली शित में इसलिए यहापे आया आगे स्टाक अंडेटर्स रुपीज 57,000 प्रॉफिट राइट प्रॉफिट अन लॉस डेबीट है असेट साइड पे डेबीट है तो कापिटल में पे डेबीट होगा तूपी अंडेल तीनों का रेश्यो है रेश्यो ने लिखा उनने ले लिखा है नीचे लिखा है 8 is to 4 is to 3 मतलब पंदरा सो 18,000 डिवादे बार पंदरा 12 12 से डिवाइड होगा 150 प्लस 30 ना 12 12 12 12 9600 4,800 3,600 3,600 3,600 ठीक है 18,000 डिश्योबिटेड बिट्विन पार्टनर्स आगे उसके बाद ठीक है नेक्स्ट संतोष कैपिटल डेबिट है असेट साइड पे तो कैपिटल के डेबिट पे डाल दो अच्छिली मैंने आपे स्पेस रखनी थी उपर लिखना था ने ने क्याक्यों आगे करें इसलियर नोग्रिट रिखने प्यार के डेपिट पें के रोडियर के पिए संतोष के में absolute डेबिट पालेंस है संतोष क्याओं डेएगी अंगे आगे देखते फैसंगर मास्व ऐर पे तक टा holistic को सेल करेंगे यह लाइब इसकी टोटल कितनी ही रहे टोटल यह आशेट की 15 एड होने के बाद 72 हो रहेगा ना 72 ठीक है अब असट डेबीट पर उनका सेल केड़ पर होगा लाइबडी केड़ पर उनका पेमिंट डेबिट पर होगा सो लेट सी स्टॉक एंड डेटर्स का पेमिंट बाइब बाइंक हमें पैसे आएं स्टॉक एंड डेटर्स से आ गए कितने आगे 54,000 गुडविल से जीर उपीज आ गए लिखने के जोरत नहीं आएं मस्टनरी से बुक वाल्यू आ गए मतलब सिक्स ताउजन के सिक्स्टी थ्री थाउजन ना कि एक से इसे एक इसे अपने अभू को यहां पर आप आप एंड बार आधर का से इसेट कि इतने मिलें तो रेल अपने प्रॉफिट रॉस देगा आपको दूरनी की जुरत में वह अपना करता है अच्छा इसके बाद आप क्या लाइविडीज पे करेंगे टू लाइविडीज क्रेट पे उनका पेमेंट डेबिट पे होगा रेलेशन के अ क्या लिखाए उनने क्रेटर्स अलाउड डिस अधिए पे बाराइर माइनस तेन परसेंट है ने मतलब टेन थाउजन एट हंडैंड इनकौं में हो ना चाहिए इनकौं में रखो उसके साथ एक ओर लाइविडीग ओई है लाइट आज्जस्मेंट टू में लिका एक रीटर्स का और एक्डस्मेंट पाइम लिका है कंटिजन लाइटी 9000 ज़िल एक करने को बोला पे करेंगे कंटिजन लाइब लेकिस के कि इतने का पेमेंट हुआ रहे 9000 सो टोटल पेमेंट हुए 19,800 अब लॉजिकली देखो ध्यान देना असेट पे लॉस से 12,000 का सेवन टू थाउजन के असेट 60,000 में सेल हो गए लाइबिटीज देखो क्रेडिटर्स बार आजर के थे हमने उनको 10,800 पेड़ी किया तो क्रेडिटर्स पे प्रॉफिट है 1,200 अब अधिशनल लाइबिटी 9,000 की पेड़ी किया आपने वो लॉस है आपका तो आपका टोटल लॉस मेरी इसाब से 21,000 माइनस 1,200 मेरी इसाब से 19,800 का लॉस है मेरी इसाब से रिलाइशनल लॉस इस 19,800 चेक करो वह होना चाहिए 19,800 का लॉस है भाई लॉस और रियलाइज़ेशन ट्रांस्पर टू पार्टनस इंडियर प्रॉफिशन रिश्यो 19,800 डेबिट की टोटल ले लो क्रेइट पे डाल दो सब करो वो डेबिट की टोटल आ रही कुस्तो 91,800 और फिर यह माइनस करने के बाद 91,800 से अगर आप 70,000 माइनस करते हो तो बच्चे का 19,800 यह लॉस आगया आपका रियलाइशन डेबिट मीस लॉस रियलाइशन क्रेइट बालेइस मतलब प्रॉफिट यह तीनों में बढ़ जाएगा तीनों का नाम है वाइबव, संजय, संटोश वाइबव, संजय, एंड संटोश क्या रिशे होंगा? 4 इस तू, 8 इस तू 8 इस तू कितना आएगा? 10,000 5,000 5 10,000 10,560 5,282 9,000 9,900 10,000 10,000 10,000 ऊप्वार्डस अंगिन and लिःखो का लॉस है जो मने पार्टनस में डिस्टिब्ड ख्यां जो हमने पार्टनस में डिस्टिब्ड गया के जिसे हैं अगे, तू, रियलाइजेशन अकाउंट, इन्टु ब्राकेट लास, बोलो रहे, टेन ताउदन फाइजिस्टिंग, देन, फाइज दो, एट जिरो, प्री नाइन शिक जिरो, वरावन ना, अब जो पहले इंसला उन्ट वाए उसको क्लोज करो, और फिर बाकी रोगंका संतोज थर्ड वाला, अच्छा, जो उसका डेबिट वालेंस रहेगा, डेबिट की तो लेलो, इंसला में पातना का पर डेबिट के उटर लेनी क्यामेशा, नाइन, सिक्स्टी, फाइफ, वन कारी, यस, टेन ताउदन फाइजिस्टी, परफेक्ट, टेन ताउदन फाइजि हमें उसे रिक वर करने 10,560, वट वह बोलता है, मैं पूरा नहीं दे सकता है, मैं 1 4th ही दे सकता हूँ, उसने हमें 1 4th दिये of 10,560, 10,560 ध 1 4th दिये, that is, इस Beetna 2, 2 6 fort 0, उसने हमें 2 6 fort 0 दिया, बाकि उसने जो नहीं दिया है वो बाकि वो capital deficiency होगी हो उसकी और वो हम distribute करेंगे remaining partners in their profit इंग्रेश वराबर उसने जो नहीं दिया वो 3 4th होगा इसका 3 times इसका 3 times 0, 12, 1 carried 18 plus 1, 19, 1 carried 6, 7, 7, 9, 2, 0 बारबर उसने हमें जो नहीं दिया वो 7, 9, 2, 0 है अगर उसे 4 रुपए लेने एक रुपए उसने दिया तीन रुपए नहीं दिया as simple as that 1 4th उसने दिया मतलब 3 4th नहीं दिया ना ठीक है so 7, 9, 2, 0 we didn't receive और we didn't recover from the partner 7, 9, 2, 0 अबे 7, 9, 2, 0 जो नहीं मिला है वो किन लोगों को जहलना पड़ेगा जो बाकी पाटने से उनको 2 right यहां पे रहेगा 2 संतोष कापिडर in their ratio what is their ratio दोनों का 8 is 2 मतलब 2 is to 1 say 1, 9, 2, 0 in that ratio 5, 2, 8, 0 2, 6 मतलब कोई partner insolvent होता है तो जितना नहीं ला पाएगा उतना हम इन partner को नहीं देंगे है हम क्या बोलेंगे वैबव को कि हम तुझे 5, 2, 8, 0 नहीं दे सकते और यह संजे को बोलेंगे हम तुझे 2, 6, 0 नहीं दे सकते उतना तुझे कम पे करेंगे क्यों बिकाज उसने नहीं दिया हम कुछ नहीं कर सकते अकॉर्ण का थोड़ी खुद के जेव से देगा उसको उसकी पहरी सालें तो मिलने दो मरा बन ना तो उतना उनको कम मिलेगा मतलब उनको डेविट मारा अब बाकिला उनको पेमेंट करेंगे अच्छा उसने कैश लाए उसके डेविट मारा दू अच्छा यहां पर कितना पेसे आगे टुटल तो मैं यहां पर लिख देता हो टू रियलाइज़ेशन के उसके बाद लाइविटिस पे करने पे नाइंटीन तौन इंटेट पेड़ हो गए बाई रियलाइजेशन के अच्छा नए पाटनर ने कैश देदी नए पाटनर भी बोल रहा हूं संतर्ष ने तू संतर्ष तू सीक्स पोर सेवर बाद ठीक है अच्छा अब क्या करेंगे इसका क्लोज करने आगा ना 36,000 माइनस डेविट साइब 40 140 प्लस 60 तो हंड़ टो कारीर ना 2 मतलब 8 अएगा 8 प्लस 5 तरटीन प्लस 2 तो 15 15 प्लस 5 22 कारीर इलेवन वेंटीवन 26 26 मतब 10 पर्स्ट पार्टनर का 10,560 आ रहेगा 10,560 उसको पे करना है पे करेंगे डूंट वरी दूसरे का 27,000 क्रेडिट है 120 प्लस 80 120 प्लस 80 200 टू कैडिट 10 12 18 प्लस 2 20 टू कैडिट 6 11 11 प्लस 2 11 प्लस 2 13 13 प्लस 27 इतना 14,020 तो अभी भी इनका कैपल इतना बाकिया है इनको इतना पे करना है चलो करो पे 2 बाइंगा इन्टू ब्राकेट फाइनल सेटल्मेंट है और बैंक अपने टैली हो जाएगा इसमें बैंक अकांट टैली होता है डिया बैं क्या क्या ना में वैभाव बैं संजाइ ना वैभाव आन संजाइ 10,560 14,218 यूर्ट कैश है इस तो बीटाइड 60,000 640 पे टैली होना चाहिए 9 प्लस 5 14 14 प्लस 2 ने ने कुस्तो गलत हो रहा है 14 आ गया मेरा 1 कैरेड 9 प्लस 5 14 14 प्लस 2 16 1 कैरेड 20 38 48 48 प्लस 4 52 प्लस 10 62 अकाउंट इस्टालिड हो अकाउंट इस्टालिड हो अरे आधिती जॉइन हो ही के दूँ चले इंटी बोल चल फिर इंटी जिप्टेट कर एक मिनिट आवाश थोड़ा मुझे नहीं रखता इसके वज़े से कैसे आएगा इसके अधिती बोल इसके वाश लेक्ते गावश डेटे क्या वाश रखता ने पिसले पाच्टिपें अगे एक सकता फिर मैं किसी और और बगरता हो रूक्यों दें अधिका मुझे मैं से बीज भीज चेक करता हूं मैडम आप बोले रहे इसका क्या प्रोनोंसेशन वेलिसे या मैडम बोलो नहीं रहती है यह डेली करती हुआ मैडम वो कॉलेज बैटिंग कर रही होगे शाथ में वेलिंसे मडम आवाज आरी के मेरी अरती को पकाताओ आरती बूलेगे अरती अबोल येस सब्सक्राइब अबोल बोल ठीक से बोल आवाज मैं आवाज नहीं क्लिए आरे क्रीण सब्सक्राइब कर नहीं हुआ कर State अब ठीक है एक सब्सक्राइब यह सोब निरी क्रीण डेपी डिशेशन त्वल ठावज़़ एक मिनिट तेरा आवर कट हो रहा है एक मिनिट तेरा आवर कट हो रहा है एक सेकंड बोलो इसको पकड़ो दिपा बोल सकते हैं दिपा बोल रहा है एस सब पहले असेट्स ट्रांसफर करने की एंट्री अगाइजेशन अकाउंट डेबिट 72,000 तो मशिनरी 6,000 तो गुडविल 9,000 तो स्टोक अंड डेटर्स 57,000 अचा तीक है गुड पिर निपलीटी एक सब्सक्राइशन अचाँ सबसा टा गुड गुड पूलन एक संजय और संटोश कापिटल 3600 परफेक्ट फिर उसके बाद असेट सेल करने के एंट्री बैंक अकाउंट डेबिट 60,000 तो स्टॉक अंडेटर्स 54,000 नहीं स्टॉक अडेटर्स नहीं तो रियलाइजेशन तो रियलाइजेशन तो गलत इंट्री बोल रही है इंट्री है बैंक अकाउंट डेबिट टू रियलाइजेशन क्रेडिट यह असेट को यह खाली इंफॉर्मेशन है यह अकाउंट क्लोज हो चुक है यहां पर ही इंट्री है बैंक टू रियलाइजेशन Okay, Sir. Bank debit to realization credit 6060, ठीक है? Yes, Sir. Liability playoff करने की entry, realization account debit 19,800 to bank account 19,800. Perfect. अगे. अभी realization loss record करने की entry प्रियल रियलाजेशन अगाउंट विबाव कैपिटिटिल अगंडेबि 10,560 सजय कैपिटल अगंडेब 5,280 संटोश कैपिटल अगंडेबि 3,960 तुरी बाइलाजेशन अगंडेबि 19,800 परफेक्ट संटोश से 2640 रिकावर हुए इसकी एंट्री bank account debit to Santosh capital 2640 और capital deficiency जो partners को transfer किये उसकी entry Vibag capital account debit 5280 Sanjay capital account debit 2640 to Santosh capital account debit 7920 फिर उसके बाद final settlement की entry Vibag capital account debit 10,560 Sanjay capital account debit 14,280 to bank account debit perfect good so right perfect good madam so these are the entries अब इसके बाद हम क्या करेंगे कितना ताइम हुआ है 12 so okay तो हम क्या करेंगे take 10 minutes break और फिर half an hour करेंगे मैं two partners की concept सिखा हूँगा ठीक है so 12,10 को आजाओ meeting में cancel नहीं कर रहाओ meeting will be open you can leave and you can again rejoin ठीक है जो online वाले आया गया let me check चलो suppose try to understand when more than one partner become insolvent but not on हमारे cases में तीन partners के questions होते हैं इसके हम बोल रहे two partners insolvent but actual में एक से ज्यादा partner insolvent होता है but not on example देज़े पार्टनर A, B, C D and E ठीक है past partner है E insolvent हो गया A, B, C, D solvent है but E insolvent है तो इसका लौस किस में बटेगा A, B, C, D राइट इसका लौस हम किस کिस को बाढ़ देंगे इन चारू को बाढ़ देंगे बरा बना डलने इसका लौस इसका जो भी लौस होगा E का लौस हम इन चारू को बाढ़ देंगे कुनसे रिशा में पी ASR में ये लौस लेने के बाद capital reduce होजाएगा यह लॉस होने के बाद डी का capital debit balance हो गया एंड डी भी इंसॉलवंट हो गया लॉस लेने के पहले हो solvent है बड़ अब क्या हो गया कि डी पेसे ले रहा रहा है तो उसने जितना लाया उसमें से डी को कुछ लेना पड़ेगा अब इसकी वज़े से डी अब क्या हो गया कि इससे जो पैसे आने मैं क्या बोलता हूं यह पैसे देगा फॉर्म को सपोज मेरा इससे फुर्म को लाने है और वह फॉर्म मुझे देगी 15 कार्थिक ने अगर वह फॉर्म को देगा नहीं तो मुझे मिलेंगे नहीं मैं उसको कुछ दे सकता हो क्या नहीं तो वैसे हो गया क्या हो गया कि इबीकें इंसुञाट यह लेने के बाद बीकें इसमें बलते है, अब यह लास किसमें हो गए है यह तो क्लोज होले है हाँ – अब इसका लास किसमें बटे गा रिमेनिंग पांटनर्स a b c है यह लोस होने के बाद और対 छी सिद्र सीचार आप तो C का लॉस किसमें बटेगा, remaining solvent partners समझाद, तो logic वही है, logic वही है, जो solvent होगा, उस दिन जो solvent partner से उनको वो loss हमें क्या करना है, डिस्टिब्ट करना है, तो अभी question अहीं से रहेंगे, there are three partners, उसमें से पहले एक solvent होगा, और फिर दूसरा insulin होगा, तो पहले insulin होगा, उसका loss दोनों में बाट देंगे, फिर जो insulin होगा, उसका loss, जो एक अत्यरा बाती है, उसको बाट देंगे, अब यह मत बोलना कि सर अगर वो भी insulin होगा है, तो question करने का style ही change होगा है, हम इसको ऐसे करते ही, उसका पूरा method अलग है, वो पूरा अलग type का question है, ठीक है, तो वो पूरी method अलग है, मतलब ऐसे भी नहीं होगा कि वो भी insulin होगा है, तो हमने जो किया, अभी तक सब wrong होगा है, ठीक है, इसलिए question में इसे रहेगा कि पहले एक partner insulin होगा, फिर दूसरा partner insulin होगा है, लाश्टियर तक यह questions नहीं थे, इसे बीच वाला कुछ नहीं था, ठीक है, बट logic is the same, कि जो भी insulin होगा, उस दिन पे जो solvent है, हम उनको उसका last transfer करेंगे, ठीक है, तो now the question number, one page number, 234, question number one, page number 234, page number 234, illustration है, 234, अच्छा, उपर है, 234, दाल देना, वें टू पार्टनर्स बिकोम इंसॉलवंट, नरेंद्र देवेंद्र औ महेंद्र, नरेंद्र तो सॉलवंट रहेगा, यह गयारेंटीड है, बाकि सर किसका कुछ भी हो, निरेंद्र देवेंद्र और मेंद्र अर्थ पार्टनर्स शेरिंग फ्रॉंस इंड रिशे प्रीज तो टू तो टू अधिशनेस इस जॉप्रीज करेंगे आपनेशिन खरेंगे अधे डिसाइड टिशाओंड आपनेशिप फिर्म आपनेशिप फिर्म अबॉटेट महेंद्रा एंट मशनरी एंट्रीन श्टॉक फिर्टी और फिर्टी श्टाउजन डेटर से फोटी जुट्टाउजन आगा है मोटरकार इस टेकन बाई देवेंद्रा फॉर ट्वेंटी श्टाउजन मोटरकार देवेंद्रा लेके गया रिलिशन एक्समेंसे टुटाउजन ठीक है डेफिशनसी ऑफ एनी पार्टनर इन दे कापिटल अकाउंट इस मेड़ बाई आदर पार्टनर्स इंडियर प्रॉफेशन लेशन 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 आगे नरेंद्र विकम इंसॉलबनट अन म हेंद्र खुल कुल बृंग अल्ली 10,000 नरेंद्र का अकॉंड को खेंगे और फिर महेंद्र का बच्छे का अगे अच्छा नरेंद्र नरेंद्र क्लोज हो गया फिर महेंद्र क्लोज होगा फिर बद्रेंद्र बच्छेगा ठीक है आगे अगे निपन्ना ही नहीं नहीं आगे नेक्स्ट लेट्स टार्ट सिंपल एक वेस्चन कुछ नहीं है तो यह क्वेश्चन के प्रबबिटी जादा रहें कि इस फर्दर वेरी फरस्ट है मैं तब क्वेश्चन रिपीट भी नहीं होंगे क्योंकि यह लाश्ट यह तक ऐसे क्वेश्चन नहीं थे तो क्वेश्चन नमबर वन पेज नमबर 134 या 234 अकाउंट रियलाइजेश्चन अकाउंट मैं कॉपी पेश कर रहा हूँ उपर से लें कम्स कापीडल अकाउंट रियलेश्चन अकाउंट तीन पार्टनर से तीनों के कापीडल अकाउंट पार्टनर का लोन होता तो मैं अलग से ओपन कर दा लेकिन तोड़ी कैपिटल के लिए जगह रखना विकॉज ताइम लगेगा अपने को मतलब उसको ठीक स्पेसिंग होनी चाहे तो क्लिक होगा आपको इगा नरेंद्रा देवेंद्रा महेंद्रा एवरीवन चलो बैलेंशीट में जो है एक जगह पर आएगा कैपिटल से तीनों के बालखिएग कर्णार कमें दोर्य पर क्रिडियूं आपको ट championships प्रेंशीट वालियूंसाै के लिए ट्रीटन से।च कर्णार्य जोंप क्णार्स तू लाक्स, ठीक है, आसेट डेबिट में डाल दो, तू संट्री असेट्स, एके, प्लांट एन मशिनरी, वन लाक, ने, मोटर कार, लुपीसा, यहर्णा, रुपीस्टनी, प्लोपीस्टनी, च्तंदेटर्सीरिज्टि, लुपीस्टनी, ने, मोटर ऑल्रेड़। एन लगए स्ट एन रुफ जा करा, If. टोटल असेट की टोटल 3,000 कोट्टी है उसमें से 10,000 विक की सीवान सब लिया तो 3,30 तो 3,30 में से 3,40 में से 10,000 चोड़के वाकि सब ले लिया तो 3,30 आ गया ठीक है अब असेट सेल करेंगे एक-एक कैश अलग से आएगा 10,000 तू बालेंस बाट्टा आएगा 10,000 तू बालेंस बाट्टा आएगा 10,000 ठीक है माडम आगे आगे चलो नॉर्मल तरीके से करना है एट तक वही रहेगा प्रोसीजर एट में थोड़ा चेंज होगा आगे लेट स्कार्ट मश्णरी और स्टॉक सेल हो गया बाई बाई मश्णरी एंड स्टॉक सेल हो गया 50 एंड 36,000 पर बाई ना माडम मोटर कार इस टेकन ओर बाई देवेंद्र तू मोटर कार वो लेके गया ना क्रेट पर देवेंद्र कापिटल वो कार लेके गया फॉर ट्वींटी सिक्स थाउजड असेट रिलेज होगे क्रेडिट पर या तो कैश में आएंगे पार्टनर लेकि जाएगा रिलेशन इस्पेंसेश टॉबैंक कैश बैंक जो कुछ दिया एक्सफेंसेश रिलेशन इस्पेंसेश अब तु दॉद ओप्टॉ थॉद खुद के पर करने होंगे ब्लिट्र सुद्ध शुलाइब वर्टॉ लग्स०्बैंक पर लाएंगे थे करने यह तर ओप्षन सो एड्जस्मेंट 1 हो गई, एड्जस्मेंट 2 हो गई, एड्जस्मेंट 3 हो गई, 4 हो गई, तो यहाँ पे सब टोटल भाहर लिग दो, 90, 1,26,000, सो, यु रिसीड 1,26,000, यु रिसीड 1,26,000, तो cash के debit पे आएगा 2 realization, 1,26,000, हमारे पास पहले ही 10,000 है और हमें 1,26,000 आजए, हमारे पास पहले ही 10,000 है और asset सेल करने पे 1,26,000 आजए, बरबर, फिर हम पेयमेंट करेंगे, टोटल पेयमेंट वाए 2,25,000 का, सॉर्य क्व लillions क्वेमेंट वाए बराबना तोफो पेमेंट रहे वाई रियल्जेश्यशेन 2,000 का पेमेंट रहा ह। 12000 का पेमेंट रहा ठीक है आगे क्लेइरे 2,000 का पेमेंट रहा ह। क्लियर है एक्चिली फर्म इंसल्वंट दिखती है क्योंकि हमारे पास कैश वन लाक थर्टी सिक स्थाउदन यह और लाइबरीटिस का पेमिंट टू लाक टू थाज़न हो रहा है बट अभी तक प्राइट अगर फर्म के पास पैसे नहीं है तो कौन पैसे लाएगा पार्टन तो हम पार्टनर से ले सकते हैं यह नहीं लगया कि फर्म इंसल्वंट है अब भी दिखने में दिखेगा कि मेरे पास 10,000 है मेरे पास 1,26,000 है मेरे पास 1,36,000 है और मुझे पेमेंट 2,02 लाक का करना है तो मैं कैसे करूँगा फर्म के पास पहसा नहीं है पार्टनर से मारावार है तो टेंशन मत लेना आगे नेक्स्ट नेक्स्ट टिक है सो पाटनर लेके आएगा नेक्स्ट लानी को बोलेंगी उनको अच्छा यहां तक ठीक है केन क्वी क्लोज रिलाइजेशन कारना कितने बिलेगेगा 26 ठीक है 26 जो वाट इस नव प्रोफित और लॉस लॉस है अर यू शूर फैलाइज ठीक प्रोफित Sam तो 352 एट्टी एक थाउदन एड होगा तो 452 प्लस 80 4,32 आएगा प्लस 1,00, 5,32, 1,00, 80 is loss by loss on realization transfer to partners in their profit sharing ratio, तीन partners है Narendra, Devendra and Mahendra, 3,32 divided by 6, 8, 8 से डिवाइड होगा 1,00, 80 एड़ा बाइड आद्दू ने सोया 22,000 फाइड़ multiply by 3 3,666,7500 6,7500 6,7500 and 44 plus 10,45 loss 2, realization 67,500 67,500 45,000 अब क्या दिक्रा है दान देना यहापर लिकना मत जस्वजर करो जस्वजर करो ठीक है क्या बोलको दान देना लिकना मत अब क्या श्टेटर से देखो यह जो नरेंदर है उसका उसका डेबिड 67,700 दिक्राहं और क्रीड़ कितना है 20 तो नरेंद्र का डेविड वीलोस कितना है 47 thousand फांड़ तो के अगरा त fourty लेने देखं़े अगर सबकुल अच्छे से जाता है तो डेवें तर से कितना लेना है अगर आप देखेंए हो इससफ फय फिर आएगा 13, one carried आएगा 9, देना है हमें, डेबिटीज मोटनल ने अनरेंद्र का, तो वे हाँ रिकावर ना मैं वही बोलो ना, हमें उनसे लेना है किसना लेना, 13,500, अब पिच्चर ऐसे दिख रहे हैं, तीनों से रिकावर करने, हमारी पास कैश कितनी वाग, कितना, कितना कम बढ़ रहा है, हमारे पास कितना कम बढ़ रहे हैं, 2,02 घुटू, हमें पेमिन्ट करना है और हमारे पास 1,36,000 यह मतलब कितना, करना है माइनस 10 माइनस 1,26 हमारे पास 66,000 कम है मैं क्या बोलता हुआ धान देना हमें फर्म को लाइबिटी इसका पेमेंट नहीं हो रहा है फर्म से फर्म के पास पहिसा ही नहीं है फर्म के पास पैसा ही नहीं है गवर्मेंट जैसी पोजिशन है हमारी 66,000 कम है हमारे पास समझ में आ रहा है और पेमेंट कितना करना है मतलब हमेरे पास 66,000 कम है वी के नट पेंट क्रेडिटर सिंफूल एक्चेली देखा जाए तो यह जो कम पड़ेगा वह किसको लाना और तीनों पाटनर्स का मिला के भी हमें देखा अगर टोटल लेते हो ना इस विल्वी 66 होनी तीनों की टोटल 66 होनी चाहिए ओना ऑन गारेंगे वारं ना गारेंट केखा अच्छा एक्जांपल और महेंदर देगा पाच हाजार लेकिन ये कुछ नहीं देंगे ये भी फैक्ट है तो 47,500, 13,500 और महिंद्र से 5,000 इंसे हम लेंगे और आपको देंगे प्रॉब्लम क्या हुआ नरेंद्र ने हाथ उपर कर दिये आत्म निर्बर आप आपका देखो ठीक है तो डोंट टेक सिरियसली जस्ट बोल रहा हूँ यह दोनों लेंगे उनके रेश्यो में लेंगे क्या उन देनों का रेश्यो है 3-2 तो 47,500 जो नरेंद्र ने लाएगा वो देवेंद्र महिंद्र को लाना होगा देवेंद्र ने बाए अब नरेंद्र के लिए कितने लाना है ट्वेंटीए जान देना ये नरेंद्र ये महिंद्र ये ये नरेंद्र देवेंद्र ये महिंद्र ये तीक है तो हमें देवेंद्र से लेने 47,500 जो नरेंद्र से लेने ट्रों को लाना पड़ेगा ठीक है से 19,000 इसके बाद इसका इसका बेस जीरो हो गया नरेंद्र देवेंद्र को खुट के तो तेरा पास्टो लाने ही लाने प्लस उसका 28,000 रानने मतलब इतना 42 ये महिंद्र ये उसके तो खुट के पास्टेंद लाने रोड़ा लाने और द अच्छा महेंद्र ने 10,000 दिये 24,000 महेंद्र से लेने उसने तसर दिये तो आपके पास cash of increase होगी आपके पास cash try to understand इसके बाद इनका capital कितना बचेगा इसका बचेगा 42 एन इसका बचेगा 14 महेंद्र बुलेगा 14 में ने दे सकता को यह किसको लेना पड़ेगा देवेंद्र क्रेटर्स को यह दे नहीं सकता तो यह लेके आएगा तो यह इसका capital कितना हो गया 56 तो 56 एंड में को लाएगा देवेंद्र अगर देवेंद्र भी इंसांट हो जाता है तो अब उसमें कोई creators क सुछ नहीं कर सकते थिया तीक है औलव सन डेवेंद्र ठीक है 56 वह देगा तो आपके पास बरबर 56 बाकी ऐसे होता है तो पहले तीनों को लाना है इस में से इसने हाथ उपर कर दिये तो इन दोलों को लाना होता फिर इसको 42 लाना है इसको 24 इसने 10 अर दिये 14 नहीं दे सकता तो अब हम इसको अकाउंट्स में लिखेंगे लेट स्टार्ट लिखो यहां पर तो पहले किसको करना है सबसे पहले किसका डिष्टिबीट होगा नरेंद्रका तो लिखो पहले नरेंद्र का क्लोज करो नरेंद्र से कुछ आया क्या वाइच एक मेरा मैं इसे लिखता हूं बाइच नरेंद्र से कुछ आया नहीं आया होता तो लिख फिर भाई कि इसका क्या प्रेंड किसमें दिष्टिबीट होगा बोलो सबसे पहले जो इंसलेंटें उसको करो उसके बाद जो हुआ है उसको करो तो 47,500 उसका कैपले क्लोज होएगा यह किसको डेट मारेंगे इन दोनों को सम्झा तो वो अमने हां भूंढा भी था इतना ला 28,500 आइं 19,000 को जो नरेंद्र नहीं लाया वो दे वेंद्रें महें दोनाइगा तो बाई यहां पे देवेंद्र एन महेंद्र आने अब किसके बाद देविंद्र नहीं कितने दिए आपको महेंद्र नहीं कितने दिए पाइच उसका जो बालेंस होगा वो किसको जहलना पड़ेगा देविंद्र को बाई देविंद्र उसका कितना बालेंस होगा महेंद्र का डेविट टोटल 64,000 माइनस 50,000 14 महेंद्र 14,000 नहीं लेकिया आएगा इसको लेना पड़ेगा इसका कहना में यहाँ पे आएगा बाइदेवंद्र और देवंद्र मैंगा तू महिंद्र ठीक है अब भी वी क्लोज करने बागी नीचे लेना होगा मुझे इसलिए मैं बादा स्पेस जनरली जाधा रखो विकाद आपको कुमाना है बहुत सारी अब किसका कैपिल बागी है खाली अकेला उसका भी डेवंद्र का डेवंद्र का डेवंद्र कैश लाएगा कितना ता है यह दोनों मिलाकर 40 यह दोनों मिलाकर 40 आएगा यह दोनों मिलाकर 80 आएगा 40 प्लस 80 वनलग 20 वनलग 27 वनलग 35 वनलक 36 मेरे इसात इसकी डेविट टोटल रख थाख से क्रेडिट टोटलिज एटी तो उसको लाना है 56 था होगा उसका डेमिट बालेंस 56 है अगर यह इसका कैपिल की क्या होगा इसका 56 अगर वो नहीं लाता है तो तो यह में थडी रॉंग हो जाएगी अब इसको डालेंगे तो इसको जब सब पार्टनेस उसका अगर तो इसके आगे हमारे पास कोई ऑप्शन ही नहीं है तो यहाँ पे यह यह ला रहा है देविंद्र ला रहा है कोई टेंशन नहीं बाइच लिखा नहीं मतलब वो लेके आ अच्छा महेंद्र ने दसार लाए तो रेकॉड करो तू महेंद्र महेंद्र ने दसार लाए और उसके बाद किस ने लाए देवेंद्र ने 56 अकाउंट टैली हो जाएगा सब्सक्राइब को पूरे पैसे मिले पूरे मिले उसके लिए महेंद्र को तसार देने पड़े और देवेंद्र को 56 देवेंद्र हो रहा होगा बट ऑप्शन नहीं है उसका उसका कैपिल तो गया भाड़ भी उसको खुद और पैस डाला पड़ा बेजनस में समझ में आ रहा है तो यही तो पाटनेशिप में रिस्क इस अलिमिटेड लिमिटेड आपको बाकी लोगो अगर पे नहीं कर पाते तो आपको देना पड़ता है तो आपको देना आप प्र millise करेंगे ऐसे करेंगे इसे ऐसे करते रहें ऐसे आपको नपर वन हुआ है कली अंसा का फासित डूम करेंगा की उनक्रांडर है अ कुरिदे वन होगा है अच्छा यहां पर दो क्वेश्टन से नहीं होने चाहिए प्रक्टिस कि में टू पार्टनेस्ट विकें इंसल्वन टेंग अच्छा एक ही है मैं एक आता है और एक दो क्वेश्टन देखता हूं कि अगर अगर मिलते हैं तो थोड़े और प्रक्टिस हो जाएगे ठीक हां ला है लेकिन आपको दिया नहीं होगा क्योंकि कौन आये क्या आये मुझे पता होना चाहिए मेरे इसके लिए और वहाँ पर स्टैंड रखा है उसका यूज करते जो मैंडव ठीक है ने तो उसके सामने सेल्फी निकालोगे तुम लोग यह मत करना उसका यूज करो अरे क्या है हाज कर हर चीज की सेल्फी है तो